हेलो गाइज वेलकम टो आज चैनल एजुकेशनल एमबेसी में तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं फर्स्ट कोश्चन है क्यूबा का जुड़ाव किस देश से था ओप्शन एक सोव्यत संग से फिदेल कास्त्रो किस देश का राश्परती था अंसर होगा बी क्यूबा का थर्ड कोश्चन है देशों का कौन सा समुझ नाटों से संबंदित था अंसर होगा सी ब्रिटेन फ्रांस पस्टिम जर्मनी कोश्चन फोर्ट ट्यूबा मिसाल संग कर कब उत्पन हुआ फर्स्ट नेंटीन सिक्टी टू में फिफ्ट कोश्चन है सी त्यूद किन देशों के बीच जारी था अंसर होगा डी सोव्यत संग और अमेरिका के बीच क्रेशन सिक्स्ट है सी त्यूद का चरम बिंदू था अंसर है ए क्यूबा मिसाइल संग कर कर के सेवन कोश्चन है मित्र राष्ट में सामिल देश थे अंसर होगा ए अमेरिका सोव्यत संग ब्रेटेन और फ्रांस क्रेशन नियर्ट है धूरी राष्ट में सामिल देश थे बी जापान जर्मनी और इटली Q9 है जुत्य विश्वियूत के बाद किन दो महासक्तियों का उधर हुआ आंसर होगा B. अमेरिका और सुवियत संग Q13 है सित विश्वियत का कारण क्या था आंसर होगा A. अमेरिका और सुवियत संग के महासक्ति बनने की ओर Q11 है उत्तर, अटलांटिक, संदी, संगिठन, नाटो के स्थापना कब हुए आंसर है A. अप्रेल 1949 में Q12 है वार्षा पैक्ट का गठन कब हुआ आंसर है C. 1955 में Q13 है नव सत्तंत्र राष्टों को दो दूनी है विश्व की गुटवाजी से अलग रहने कामों का दिया आंसर है C. गुट निर्पेक्स आंदोलन Q14 है उत्तरी और घक्षुनी कोडिया के बीच मध्यस्ता में किसने महत्पून भूमी का निवाई आंसर है ज्वालान नेरुन गुट निर्पेक्स आंदोलन के जड़ में किसको भूम का थी आंसर है D. उप्रूप सभी Q16 है निम्ली लिखित में से कौन सा कथन गलत है आंसर है C. अगस्त 1942 में अमेरिका के ये सहरों पर परमानुबं गिराए गए Q17 है शीत युद के बारे में निम्ली लिखित में से कौन सा कथन गलत है आंसर है D. अमेरिका और सोव्य संग सीरे युद में सामिल थे Q18 है निम्ली में से कौन सा कथन गोट निपेक्स अंदोलन के उद्धियों पर प्रकास नहीं डालता है आंसर है C. वैस्विक मामलों में तर्ट इस्थत्ता की निती अपनाया Q19 है निम्ली में से कौन सा कथन समकालिल विश्विव्यस्था के बारे में गलत है आंसर है D. अंतरवास्तिय कानूनों का उलंगन करने वाले देशों को संग्यूत राक्ष्ट द्वारा कड़ी सजा दी जाती है Q20 है नीचे माहा सक्चे द्वारा बनाए गए सेन्य संग्ठनों की विशेषता बताने वाले का काम दिये गए हैं गलत कथन बताईए आंसर होगा D. महा सक्टियों सभी संग्रत से देशों को अपने प्रमानूं हतियार विश्चित करने में मदद करती थी Q21 है सित्यूत संबंदी निम्न लिखित कथनों में से कौनसा कथन आसकते है A. इसने एक और विश्यूद को जनम दिया Q22 है नाटो का मुकावला करने के लिए डैस ने वार्षा पेक्ट की रिसापना की आंसर है A. पूर्वी गड़बंदन में Q23 है प्रथम गुट निर्पेक्स सम्मेलन 1961 में डैस में हुआ था आंसर है बेल ग्रेड में Q24 है बांगला देश संकट के समय भारत ने डैस के साथ मितरता की संदी की आंसर है A. सोव्यत संग के साथ Q25 है शित यूद के दोरान डैस के सिधान ने पारसपरिक यूद नहीं होने दिया Q26 है 1949 में नाटो में डैस देश सामिल थे Q27 है डैस नेता गुर्ट निर्पेक्स अंदोलन के संस्तापक माने जाते है Q28 है अमेरिका में सवतंत्र की लडाई डैस में हुई थी Q29 है 1945 में मित्र देशों की सेना में संगूत राजय अमेरिका, ब्रिटेन, सोवियत, रूज और डैस सामिल थे Q30 है 1962 में डैस ने क्यूबा में परमान मसाइले तैनात कर दी Q31 है 1914 से डैस के बीच पहला विशूद हुआ था Q32 है पूर्वी कठवंदन को वार्षा पैक्ट के नाम से जाना जाता है जिसकी स्थापना डैस में हुई आंसर है B 1955 में गोटनिर पेक्षता ने डैस अफरीका और लातिनी अमेरिका ने नव सकतंत्र देशों को एक तीसरा विकल्प दिया आंसर है A Asia Q34 है खस्चेव ने क्योबा में प्रमानों मिसाइले तेनाद कर दी आंसर है A 1962 में Q35 है क्योबा डैस के टर्ट से लगा हुआ एक छोटा सा DPA देश है आंसर है B अमेरिका Q36 है पूर्वी गठ बंदन का अगुवा डैस था आंसर है B सोव्यत संग Q37 है डैस विस व्यूद की समाप्ती से ही सित व्यूद की शुरुवात हुई Q38 है अगस्ट डैस में अमेरिका ने जापान परपरमानों गम गिराए आंसर है C 1945 में Q39 है अपरेल डैस में दक्षिन अटलांटिक संधी संगतन की स्थापना हुई आंसर है D 1949 में Q40 है नाटो अपरेल 1949 में अस्तितुर में आया और वह डैस राज्यो का संग है Q41 है द्वित्यविस्वयूद के अंत में अमेरिका द्वारा जापान पर परमानों बम गिराने की व्यापक रूप से अलोचना क्यों हुई Q42 है द्वित्यविस्वयूद के पस्चात किन मासक्तों का उद्य हुआ Q43 है द्वित्यवियूद का अर्थ है विस्व का दो गुटों में बटा होना Q44 है पुंजिवात का अर्थ है एक ऐसी विवस्ता जिसमें अर्थ विवस्ता पर सरकार का नियंत्र होता है Q45 है पुर्वी कठवंदन के बारे में क्या सही है आंसर है दी उपर्यूप कोई ने Q46 है शित्यूद काल में बनाए गए पस्चिमी कठवंदन से क्या विप्राय है A. पस्चिमी यूरोप के देशों द्वारा अमेरिका नियत्र में एक गुट नाटो बनाना Q47 है पस्चिमी गठवंदन के बारे में क्या सही है A. अंसर है C. A. और B. दोनो A. पस्चिमी यूरोप के अधिकतर देशों ने अमेरिका का पक्ष लिया B. अधिकांश पस्चिमी देशों द्वारा उत्री अटलांटिक संधी संगितन नाटो के स्थापना की गए Q48 है महासक्तियों को छोटे देशों के भूछ हेत्रों के आवसक्तिया क्यों थी A. महासक्तियों को अपने हत्यारों और सेना का संचालन करने के लिए Q49 है द्वित्य विश्यूद कब हुआ? आंसर है B. 1939 में Q50 है द्वित्य विश्यूद के दोरान मित्र रास्टो की अगुआई कौन कर रहा था? Q51 है अपरोद किसे कहते हैं? Q51 है अपरोद किसे कहते हैं? A. जब दोनों पक्ष सक्ति सालिवा प्रेस पर निवास करने में समर्थ होते हैं तब कोई भी पक्ष यूद का खत्रा नहीं उठाना चाता है A. Q52 है वासा पैक्ट को पूरवी कटवंदन भी क्यों कहा जाता है? A. पूरवी यूरोप के बहुत से देश सोव्य संके नितत्रों में गठवंदन वार्षा पैक्ट में सामिल हुए थे Q53 है एक देश के बुन्यादी मुल्य क्या है? A. संप्रभूता, B. सेत्र या प्रादेशिक स्वतनत्रता A. अप्षन C है A और B दोनो A. अप्षन D है उप्पर यूद कोई नहीं? A. अंसर क्या होगा? A. और B दोनो Q54 है 1960 के दसक के प्रादेशिक में दोनों महासक्तियों के बीच कौन सा समझोता हुआ था? A. अंसर है A. और B दोनो A. है सिमित परमानू, परिक्षन संदी B. है परमानू, अप्रसार ससी Q55 है गुट निर्पेक्स देशों के मुख्यता निर्था थे A. अंसर होगा? D. उपर यूद सभी A. जवाला नेरू B. सुकर्णो C. जोसेफ, बॉज, टीटो Q56 है गुट निर्पेक्स अंदोलन क्या है? A. या विश्व की दोनों महासक्तियों Q57 है गुट निर्पेक्स अंदोलन में सामिल देशों के सबसे बड़ी आवसक्तिया क्या थी? A. और B. दोनों आर्थिक रूप से अधिक विद्कास करने की और B. अपनी जनता को गरिवी से उबारने की Q58 है गुट निर्पेक्स अंदोलन में के माध्यम से जवाल लानने रूप किस लक्षे को प्राप्त करना चाहते थे? आंसर है A. और B. दोनों A. कठिनाई से प्राप्त सम्प्रभूता की रक्षा तता शेत्री अखंडता और एक्ता को बनाए रखना और B. तीव्ड आर्थिक विकास को बढ़ावान देगा और B. युद में सामिल ना होने की नीती का पालिन करना और B. आंसर है B. नहीं और B. पहला गुट निल पेक्स हम मिलन कब हुआ था? और B. आंसर है A. 1961 में और B. आंसर है B. गुट निल पेक्स आंदोलन में सामिल देजो को और B. आसर है A. महासक्तियों के बीश प्रतिद्वन दिता तनाव और संगर्स को जारी रहता है लेकिन यह संगर्स और तनाव युद का रूप नहीं लेते है B. यह उप्सन है दोनों महासक्तियों में तनाव प्रतिद्वन दित्ता का होना प्रंतु कभी भी आमने सामने का युद शुरू करने का प्रियास नहीं करना तो हमारा आंसर क्या होगा? C. A. और B. दोनों Q. नुम्बर 64 है शित उत के काल में किन विचार धाराओं में तनाव चल रहा था? आंसर है A. सामने वाद पुन्जी वाद Q. नुम्बर 65 है शित उत के दोरान दोनों गुटों ने हत्यारों का जमावरा क्यों एकत्रित किया Option A. सित उत के दोरान दोनों देशों के बीच प्रतिद्वन्जीता समाप्त नहीं होई थी Option B. दोनों को ही एक दूसरे की तरफ सामले की आसंका रहती थी Option C. हत्यारों के बड़े जखीरे को यूद से बचे रहने के लिए ज़रूरी माना गया Answer क्या हुआ? D. प्रयूप सभी Question 66 है दूसरे विश्व यूद के परसाथ वैस्व कराज़निती में क्या पड़िवतन आए? Option A. विश्व में तो महासक्तियों का उध्य हो गया Option B. सोवियत संग और अमेरिका विश्व की सबसे बड़ी सक्ती थी Option C. एक दूसरे से आगे निकलने की होड के कारण दोनों महासक्तियां विश्व के विविन हिस्सों में अपना प्रभूत्तु बढ़ाने में लगी Option D. होगा हमारा Answer Question 67 है सितुत का प्रभूत कारण क्या था? Option A. विश्व में अमेरिका सोवेट संग का दो महासक्तियों के रूप में उभरना Option B. दोनों देशों की एक दूसरे से आगे निकलने की होड Option C. महासक्तियों के पास सक्तिसाली पर्मानों अतियार थे प्रन्तु कोई भी पक्ष यूद का खत्रा नहीं उठाना चाहता था हमारा Answer का होगा? D. उपर यूग तिश्वी Question 68 है दोनों देशों के प्रभूत की राजनीती में अमेरिका की क्या इस्थिती थी? Option A. अमेरिका बहुत मजबूत इस्थिती में था Option B. वह वैस्वी के राजनीती में एक महासक्तिक रूप में अपना स्थान बना चुका था Option C. अमेरिका ने पस्चिमी कटबंदन को संग्रिटन का रूप प्रतान कर 1949 में उत्तर अटलांटिक संधी Q. संग्रिटन नाटो के स्थापना की और इन देशों में साम्मेवाद का प्रसाथ रोकने के लिए विदेश नीती निर्जारित की Answer D. उपर यूप सभी Question 69. विश्व एकल दुरूवी है कब बना? Answer A. 1991 में सोव्य संग्रिटन के बात था Answer A. और B. दोनो क्यूबा के मिसाइल संकट में किन अंतर रास्तिय व्यक्तियों ने महत्पूर्ण भूमी का निवाई थी अप्शन ए ए जॉन एफ कैनेडी बी ए निकिता नुश्चेव ने सी ए फीदेल कास्त्रो और आंसर होगा डी और ए और बी दोनों ने क्यूस्चन नुबर 72 है द्वित्यन विश्व यूद के बाद कि मैं कुन घटना थी अप्शन ए विश्व में दोमा सक्तियों का हुझे अप्शन बी है संयुक्त राष्ट्र संका घठन अप्शन सी ए गुट निर्पेग्स आंदोलन की स्वाद आंसर होगा डी उपर्यूक्त सभी पस्चिमी गुट द्वारा निर्मित सैन्य गटवन्दना अप्शन ए उत्तर अट्लांटिक संधी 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 नाटो अप्शन बिए दक्षिन पूर एस आई की संधी संधे सोथर अप्सेडियस संधी संधे अंशर योगक्त सभी कुशेशन नमे MBA संटिफोर मार्शल योजना के वारे में पारे में क्या सही है Option A, Marshall योजिना अमेरिकी विदेश मंत्री के शिटाना में डेower EPA के शिमaci का एमरिका मत्रा कोई मिदे जापते दिएू Option है, अप्रेल 1949 में पस्चिमी कटबंदन में अमेरिका की अगवाई में बारत देशों को लेकर उत्तर अक्लांटिक नाटो को जन्मित दिया. Option है, इसमें बेल्जियम, कनाटा, डेनमार्क, फ्रांस, आइसलेंड, इटली, लक्जेमवर्ग, नींडरलेंड, नार्वे, पुर्तिगाल, ब्रिटेन और अमेरिका समिल थे. बाद में युनान, परिश्चिमी, जर्मनी और तुर्किस्तान को भी इस संधी में समलिक कर लिया गया. Option C है, नाटो के गटन के समय की गई धोसना में साफ सब्दों में या कहा गया कि उत्तरी अमेरिका या यूरोप के साल किसी भी एक देश पर होने वाले हमले को इस संग्टन में सामिल सभी देश अपने उपर होने वाला हमला माना करेंगे. Q76 है, निमनी लिखित को काला नुक्रमिक क्रम से व्यवस्तित कीजिए. Option A है, ट्रामेन का सिदान्थ, Option B है, बगदाद समझोते पर हस्ताक्षर, Option C है, बल्लीन की दिवार गीरी, Option D है, क्योबा मिशाइक सेंक्षर. Q77 है, निमनी लिखित को काला नुक्रमिक क्रम से व्यवस्तित कीजिए. Option A, जर्मनी का एकी करन, Option B है, सोवियसंका विविटन, Option C है, बल्लीन की दिवार खड़ी की गई, Option B है, मार्सल योजिना. क्या आएगा पहले फर्स्ट प्याएगा ऑप्शन 4 D. मार्सल योजना फिर आएगा C. वालिन की दिवार खड़ी की गई फिर आएगा A. जर्मनी का एकी करन फिर आएगा B. सोवेट संका विविटन Q78 है क्यूबा पक्षे पास्तर संकट कब उत्पन हुआ आएगा A. 1962 में Q79 है सेत उत्प का संबन था अमेरिके गुट और सोवेट गुट से Q80 है भारत ने सेत उत्प से अलग रहने के लिए किस आंदोलन की शुरुआत की आएगा B. गुट ने पेक्स आंदोलन Q81 है सोवेट गुट ने किस स्राइनिक गट बंदन का निरुमान किया आंसर है C. वार्षा पैक Q82 है क्योबा मिशाल संकट के समय सोवेट संका नेतर जिस नेता के हातों में था उसका नाम था Q83 है नाटो की इस्थापना कव हुई थी Q84 है वार्षा संदी की स्थापना हुई थी Q85 है C. तो उतके प्रतिभाद की क्या नेती थी Q86 है छोटे देश निम्न कारण से महासकतों के बड़े काम के थे Q87 है तेल और खनीच QB है भूर्षेत्र QC है शैनिक ठिकाने आंसर के होगा D. उपर यू तीनो Q87 है तो उतके दोड़ान महासकतों के बीच तना तनी का मुख्य अखारा जो महाद्वीप बना उसका नाम है Q88 है रिप्त इस्थानों की पूर्टी करें QA नाटों का मुकाबला करने के लिए डैस ने वार्षा संधी की इस्थापना की QA पूर्वी गठबंदन ने की संधी की आंसर है बांगलादेश ऑप्शन दी है सित्यूद के दौरान डैस के सिद्धान ने जूद नहीं होने दिया आंसर है अपरोद सिद्धान Q89 है मिलान कीजिए देश और राजधानियों के बीच ऑप्शन है परमानू अप्रसार संधी क्या होगा 1970 में ऑप्शन B गुट निर्पेक सम्मिलन बेल गेड़ 1961 में ऑप्शन C जापान परपरमानू हमला 1945 में वह था ऑप्शन D अंक टाड सम्मिलन का वह था 1972 में सही अत्वा गलत अप्शन E अगस्त 1942 में अमेरिका के दो सहरों पर परमानू बं गुट निर्पेक सम्मिलन बेल गेड़ यह गलत है अप्शन B है महसक्तियां सभी सदस्य देशों को अपने परमानू अतियार विच्छत करने में मदद करती थी यह भी गलत है क्वेस्टन नंबर 91 वाक्यों को सही करके लिखे इस निकांगों में क्यूबा में परमानू मिसाईले तेनात करदी अव्तरन पर अधारित प्रशन नीचे दिए गए अव्तरन को ध्यान पुड़क पड़ी और दिए गए परसनों के उत्तर दीजिए क्वेश्चन नम्बर 92 है सुव्य संकोचिंता किस रन से शुरू हुई आंसर है C. 1961 से क्वेश्चन नम्बर 93 है क्योबा कोडूस के सैनिक अड़े के रूप में बदलने का फैसला किसका था आंसर है A. निक्ता खुश्चेवने क्वेश्चन नम्बर 94 है अमेरिकी सैनिको कोडियार तैनार का पता कब चला था आंसर है B. तीन अफ़ते बाद क्वेश्चन नम्बर 95 है क्योबा अक्षे पास प्रसंकर कब उत्पन हुआ था आंसर है A. 1962 में अव्तरन पर अधारित प्रस्निट नीचे दिये गए अफ़तर इनको ध्यान पर प्रस्निट के उत्तर दीजेए क्वेश्चन नम्बर 96 है शीत यूद का कारण क्या था आंसर है A. अमेरिका और सोव्यास रंग के महासक्ति बनने की पोर्ग क्वेश्चन नम्बर 97 है शीत यूद किन देशों के बीच हुआ था आंसर है सोव्यास रंग और अमेरिका के बीच क्वेश्चन नम्र 98 है शीत यूद का सही अर्थ होता है आंसर है C. तनाव तता संकट की इस्थति क्योबा मिसाल संकट को किस युद का चरम बिंडू माना जाता है आंसर है C, सित युद का कार्टून चीतर पर आधारित परसन नीचे दिये अगर कार्टूनों को ध्यान पुरुवर काधियन कीजिए और निलिखित परसनों के उत्तर दीजिए उपर युद को लेकर भारत के जिश्टी को चितर परसनों के दरसाता है आंसर है D, वियत नाम में अमेरिकी दुसाहर्स को चितर किया गया है कोश्चन नमबर 103 है परसन कार्टून चितर कब का है आंसर है C, अमेरिकी ने चीन के साथ गुर्चिप दोस्ती गाठी